Welcome to all प्यारे स्टूडेंट, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं फिर से एक न्यू क्लास में। फ्रेंड्स, इस क्लास में लोग बात करने वाले एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि टॉपिक अभी करेंटली में चल रहा है, जिस टॉपिक का नाम है vartman me kon kya hai। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आप सभी को। किसी भी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो फ्रेंड्स यकीन मानिएगा इससे बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में आप सभी के पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो को अंत अंत तक जरूर देखिएगा और क्वेश्चन को पेपर में कॉपी या पेपर पर नोट जरूर कीजिएगा। सारे क्वेश्चन आप सभी के लिए सिलेक्टेड लिए गए एग्जाम ओरिएंटेड देखते हुए। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कह रहा है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो इसरो के इसरो का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? पहला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए में मुदली कुमार, बी में है वी कृष्णन, सी में है एस सोमनाथ और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसरो के अध्यक्ष की बात करें फ्रेंड्स, किसे नियुक्त किया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा S Somanath. S Somanath is right answer. और इसका राइट आंसर हो जाएगा एस सोमनाथ हो जाएगा। Option number C is right answer हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Question number second. Question number second का रहा है कि बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? सारे क्वेश्चन फ्रेंड्स वीवीआई इंपोर्टेड है, सिलेक्टेड क्वेश्चन को लिया गया है, ठीक है ना। और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा न्यायमूर्ति Ritu Raj Awasthi. Option number D is right answer हो जाएगा। न्यायमूर्ति Ritu Raj Awasthi is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि अगला प्रश्न तीसरा नंबर, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन ए में है संतोष कुमार, ऑप्शन बी में है संजीव बसंत, सी में है अजय त्यागी और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स संतोष कुमार यादव। संतोष कुमार यादव जी को नियुक्त किया गया है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। अगला प्रश्न कर रहा है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं?
ऑप्शन ए में है मोहित चौहान, बी में है संजीव मेहता, सी में है प्रवीण शर्मा और डी में है रजनीश अरोड़ा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स प्रवीण शर्मा हो जाएगा। Praveen Sharma option number C is right answer हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन को मूव करते question number five. Question number five का है कि भारत के पचास पचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत के जो पचासवें मुख्य न्यायाधीश जो बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ये हो जाएगा धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ जी हो जाएंगे। Option number B is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six का है कि भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई आरबीआई का गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास जी को आरबीआई का गवर्नर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते को प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात का है कि भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी के अध्यक्ष कौन बने हैं? भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माधु माधुरी पुरी बुच। माधु माधुरी पुरी बुच हो जाएगा। नहीं, यहाँ पर है कि माधुर माधवी माधवी है न कि माधुरी है, ठीक है ना। माधव माधवी पुरी बुच हो जाएगा। Option number C is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एट। भारतीय थल सेना के भारतीय थल सेना के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारतीय थल सेना के रूप के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Manoj Pande is right answer. Manoj Pande ji को नियुक्त किया गया। ये सारे क्वेश्चन फ्रेंड्स करंट अफेयर से रिलेटेड है, जो कि आपसे की एग्जाम में बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट भूमिका निभाता है, ठीक है ना। अगले प्रश्न को मूव करते question number question number nine. प्रश्न नंबर नौ का रहा है कि रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन D R D O D R D O D R D O के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो डीआरडीओ के नए अध्यक्ष की बात करें तो वो हो जाएंगे समीर वी कामत। समीर वी कामत जी हो जाएंगे। Option number D is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते प्रश्न नंबर दस।
प्रश्न नंबर दस का है कि भारत के नए chief of defence staff, Bharat के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस, सीडीएस के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सीडीएस के रूप में बात करें तो अनिल चौहान जी को नियुक्त किया गया है। Option number D is right answer हो जाएगा, अनिल चौहान। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते क्वेश्चन नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह का है कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा राइट आंसर अजीत डोभाल। अजीत डोभाल जी को राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह का रहा है कि राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा K V Saji. K V Saji uh option number A is right answer हो जाएगा के वी साजी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बात करते हैं प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह का रहा है कि नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? सीईओ नए सीईओ कौन बने हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, सीईओ की बात करें तो D B V Subrahmanyam, B V Subrahmanyam ji को नियुक्त किया गया है नीति आयोग के नए सीईओ के रूप में। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह का रहा है कि भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है फ्रेंड्स? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अरुण गोपाल, अरुण गोयल हो जाएगा। ठीक है, Arun Goyal option number A is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह। सोलह नंबर प्रश्न की बात करते कर रहे कि भारतीय वायुसेना Indian airforce, Indian airforce भारतीय वायुसेना के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इंडियन airforce के उप प्रमुख की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख। यहाँ पर सिर्फ प्रमुख नहीं रहेगा, उप प्रमुख रहेगा, ठीक है ना। उप प्रमुख किसे चुना गया है? तो अमनप्रीत सिंह को। Amanpreet Singh option number C is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बात करते हैं प्रश्न नंबर सत्रह।
सत्रह नंबर प्रश्न कर रहा है कि railway बोर्ड के नए अध्यक्ष, railway बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा Anil Kumar Lahoti. Anil Kumar Lahoti is right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, प्रश्न नंबर अठारह। प्रश्न नंबर अठारह का रहा है कि भारत के नए लेखा महानियंत्रक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत के नए लेखा महानियंत्रक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा S S Dubey. S S Dubey option number A is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस। ठीक है, प्रश्न नंबर उन्नीस का रहा है कि भारत के नए विदेश सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत के नए विदेश सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आप सभी का आ, विनय मोहन कवात्रा। विनय मोहन कवात्रा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बात करते हैं प्रश्न नंबर बीस। प्रश्न नंबर बीस कह रहा है कि सीमा सुरक्षा बल B S F, B S F, B S F के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बात करें बी एस एफ के नए महानिदेशक सुजॉय, सुजय लाल थावोस हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर इक्कीस। प्रश्न नंबर इक्कीस कह रहा है कि नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Suman K Bery. Suman K Bery option number C is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर बाईस। बाईस नंबर प्रश्न कर रहा है कि भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बाईस का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आप सभी का Pankaj Kumar Singh. Pankaj Kumar Singh option number A is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है तेईस नंबर क्वेश्चन। तेईस नंबर प्रश्न कर रहा है कि भारतीय तटरक्षक Indian coast guard, Indian coast guard के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Virendra Singh Pathania. Virendra Singh Pathania option number B is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर चौबीस। चौबीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि संघ लोक सेवा आयोग U P S C, U P S C के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends doctor Manoj Soni. Doctor Manoj Soni ji को इसके लिए नियुक्त किया गया है ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि भारत के नए महान्यायवादी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो महान्यायवादी की बात करें फ्रेंड्स, तो ये हो जाएंगे R Venkataramani. R Venkataramani option number A is right answer हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही रहता है फ्रेंड्स। आप सभी को वीडियो कैसा लगा इनमें जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और कमेंट्स करके फ्रेंड्स जरूर बताइएगा वीडियो अच्छा लगता है कि नहीं लगता है आप सभी को, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.